तो चलो आज बनाते हैं cake poppers और उसके लिए पहले तो केक चाहिए। केक बनानी पड़ेगी आपको, केक बना दो, उसके बाद उसको ऐसे एकदम से क्रश कर देना है। बिल्कुल भी गांठा जैसा रहना नहीं चाहिए। उसके बाद उसके अंदर बटर डाल दो, बटर से बाइंडिंग कर पाएँगे हम। ध्यान रखना कि आपकी जो केक है वो मॉइस्ट होनी चाहिए, अदरवाइज़ ऐसे बाइंड नहीं होगा और अच्छे से वो हम अगर स्टिक लगाओगे आप तो वो बिखर जाएगा। बस अब कुछ करना तो है नहीं हमें, चॉकलेट को मेल्ट करना है, उसमें उसको डिप करना है, अच्छे से मिला दो। जितनी ज़्यादा चॉकलेट चाहिए तो ज़्यादा लगा दो और उसके ऊपर थोड़े स्प्रिंकल कर दो। ये रेडी है हमारी cake poppers. इतना टेस्टी लगता है क्योंकि जो जिसको केक अच्छी लगती है, जिसको चॉकलेट अच्छी लगती है, वो बिल्कुल इसके लिए मना नहीं कर पाएगा। एंड ट्रस्ट मी, मैंने भी ऐसे ही ट्राई किया था बट I loved it. और इसके बाद मैं भी इसको हर बार जब भी केक बनाऊँ तब एक्स्ट्रा बेस बना के बनाने लगी हूँ, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा लगा हम सबको घर में। और मैं जो भी रेसिपी शेयर करती हूँ वो सिर्फ मैंने ट्राई की हुई होती है, तो चेक कीजिए, ट्राई कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.